हम आज सर्फिस टेंशन को प्रैक्टिकली कैसे डिटरिमिन करते हैं उस पर बात करेंगे एक छोटा सा इस्टूमेंट है वो इस्टूमेंट भी नहीं काज के ट्यूब जैसे इस्टूप्चर है वो कोई मसीन नहीं है एलेक्टिसिटी से चलने वाला ऐसा कुछ नहीं है जैसा एक इंस्टूमेंट है जिसका नाम है स्टेगलेनोमीटर यह रिखा हुआ है स्टेगलेनोमीटर तो मैंने पर हडिक के आपनाया है इसको पहले बात करेंगे हैं इसको छोटा यहां छपा हुआ है वही यूज़ करनाया है उसका नाम है इस्टेगलेनोमीटर जाने इससे पहले surface tension क्या है surface tension का importance क्या है surface tension पे temperature का effect क्या है इन सब के बारे में हलका हलका बात हमने किया है जड़ा देखें surface tension के बारे में जब मैं बात करूँ तो surface tension में हमने यह जो method लगा है उसको determine के से करना है तो उसके लिए पढ़ली जो instrument है उसके बारे में हलका सा बात कर लेते है पहले हम जो instrument है उसके बारे में बात करें अपकरल हिंदी में उककरल है उककरल का नाम है Stalagnometer Stalagnometer हिंदी ग्यूरिश मैं यहाँ देता हूँ यह उपर लिखा है फिर भी एक माली दे रहाओ Stalagnometer ठीक है यह है अपरेटरस के बाद है तो अपरेटरस कैसे होता है पहले उसको ही देख लेते हैं यह नायरा मना हुआ है यह ओरिजिनल में कैसे लिखता है वो भी दिखा लेता हूँ यह है इस टेलेगनोमेटर का एक छोटा सा चूब ठीक इसी यह प्राक्टिकल में भी है अपने तो कैसे करना है तो तो बाद करेंगे या किस अब्जिक को लेकर करना है वो बाद करेंगे लेकिन पहले यह देखिया ऐसा है यहां पर एक कांच की ट्यूब में माने रबड lado fit कर दिया कि पाने जब बसी करें है जो लॉबड धार से खीचें तो फिर असानी हो जाए हमा उद हम इस में एक पीपेड जैसा structure है इसको एक पीपेड जैसे structure बोलते है पीपेड भी ऐसे दिखता है अब यहां से यहां से marking start वाहे इस marking जहां से start वाहे उसको मैंने a point नाम देदिया है और एक bulb है थो उस a reservoir जहां पानी रूके कुछ देर और फिर आखिरिम जहां marking खतम हुआ है उ यहां तो मोटी पाइप है नीचे जो पाइप है वह पतली है तो कैपिलरी क्यूब जैसा तो कैसी का नली में क्या हो द्रॉब बहुत धीरे-धीरे अधरे-धीरे गिरेगा एक दम बारीक यहां पर चिद्र है जिससे बूर्ण बारेबारी से गिरेगा तो यह अपरेटúp ह्टेए है तो इस अपरेटसमें क्या क्या है वह खुद लिख सकते हो चाहो तो नहीं दुम्रे लिकादे रहता है किसे में या एक पत्ली यह है काच की नली होती है जिसके बीच में फुला हुआ हिस्सा होता है जिसके बीच में फुला हुआ हिस्सा होता है और निचरे भाग में एक कैपिलरी पत्तरी चित्रवाल क्यों होता है और निचरे भाग में एक कैसी का कैसी का नली होता है यह हो गया इतना काफी है अच्छा यह बोल सकते हो कि यहां और बी दो मार्किन लगे होते हैं जहां से शुरूत आता है उपरी भाग में रवर्ट ट्यू लगा के जल को खीचने के लिए एक सहारा मना दिया जाता है कि यह समें लिख सकते होगा मैं और नहीं लिख रहा है कि एक सकते है क料ओ एक सकते नशлять है इस अव्लास ट्यूने अच्छलड के वर्बे चratosनी अव्लम्स अव्लम्स यह बतर है अव्लम्त प्रव्लम्स अ बभनी यह नह संआ प्रभनी आव्लमस प्रवर्ट lower side यह एक उपकरण के बारे में information हो गया कि क्या है अब थोड़ा सा इसके theories पे आते हैं एक theories पे आने से पहले थोड़ा सा method को भी बात कर देते हैं करना क्या है उपकरण के just about, अप्रेटर्स की just about method पे बात कर देते हैं तो ज़से देखे method में method को बस अंधार हो, बस आप इसको अपने सब्रों में लिखेंगे method में क्या तर्ला होता है method विधी विधी में जो ही हमको द्रव दिया है यहाँ पर फिर से तुलात्मा का ध्यान करते है तुलात्मा का उतलब है एक ग्यात और एक अग्यात एक known और एक unknown होगा दो विल्यल हमको चाहिए यहाँ पर दो विल्यल हमको चाहिए एक को ग्यात दोनेंगे और दूसरे को अग्यात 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 जिसका निकालना है इसको हम लोग लिखेंगे unknown और इसको लिखेंगे है known तो ये तरफ known और दुसरे तरफ unknown होता है, आप क्या करें, अज्याद में क्या क्या हमको चाहिए, वो हमको देखना है, instrument तो एक है, instrument एक है तो फिर इसके जो instrument से value चाहिए वो तो same आएगा, क्या के difference विल गए हों है उनकी बाद करता हूं ज़रा दीगे यहां पर इसकी density है जो ग्यात है उसकी density मालोग दीवन है तो यहां D2 है तो दूसरा चीडिया यहां surface tension गामा माल लिया यहां गामा 2 माल लिया किसी एक पता है दुछरा नहीं पता है तो यह हमको फिरहाल निकालना है और क्या एक चीज हमको जो प्राक्टिकल सा निगालना है वह भी बात कर लेते हैं क्या प्राक्टिकल से हम जिस भी ग्रॉपनी experiment करेंगे इसको पूरा यहां था खीच के यहां तक भर देंगे या उससे उपर भर देना बाद मुदीरे से बलेना है अब बलेंस करने के बा अब उसके बाद इसको जैसे यहां पॉइंट पर आया उसको यहां से बंद करते हैं उपले उपर ज्यादा फ़्लव और दिर दिर कम कर ओऊ इसको को फूलते हुए एसा पूल करते हुए और त्षीर जाकर जहां तक पॉइंट बलेंस को किरूप जाएगा वहीं पर इसको कि फिर घिरेगा नहीं थे हैं तो अमान लिजे अब यह भर गया कि भरने के बांद यहां से यहां तक ě失ते हैं benim और भैते समय को अभिऊंदों के संख्या को गिनूं को अधों के संख्या को गिनूं आंड पर द्रॉपS और मालो इन tw шum क्यों practical होा प्रैटिकल में यहां पर हम N1 और N2 ही गिनते हैं वह किसी भी तरह का practical हो या इससे सांद्रता निकालो इससे संद्रसे संचन्शन निकालो इस इंस्स्रूमेंट काम ही है कि हम यहां से चड़ाते हैं liquid को यहां से यहां तक आने पर कितने बुंदे यहां पर drop बना उ इस जो capillary tube की जो जो भी इसका radii होगा वो दोनों में common है capillary tube के जो radii होगा वो common है हलकी जरूत नहीं पड़े कि पर common है याद रखना फिर यहां का mass मालो M1 है यहां का mass मालो M2 बून का जो भाग होगा यह भी concept में use हो सकता है तो पहले विधी को समझ दीजिए वी यूज दी comparative method का मतलब तुलात्माक हाला with respect to reference या ज्याद known solution हिंद्य में क्या पूर सकता हूँ इस विधी में हम तुलात्मा कध्यान करते हैं एक संदर्भ या ज्याद सन्विलियन के मान से अज्याद का मान निकाला जाता है तो इसके लिए करते क्या है एक बर ज्याद का experiment करते हैं एक बर अग्याद का experiment करते हैं हलाकि ज्याद का इक ही बार करता है इसको आप चाहो पांस साथ बर करो लेकिन इसको विल्सेटप तो एक ही एगा इसलिए एक experiment क्लएगा यह दूसरा experiment क्लएगा यहां 2-3 बार दोगी लगता रिटिंग आया है उसको रोकड़ा ह tabii यहां 3 बार कम से कम सब दिखाना जींपड़ेगा जिसमे रिटिंग काफे पास पास आ रहा होगा इंगी एकटम डिफसरेंट डिझि आघा एंका हमिन आज करते है लेकिन छोड़ देते है सो नहीं करते, जो आकरी के ती रिडिंग जो काफी करिये बाये, उसको आप सो करिये, फिर उनका एवरेज वैली यहाँ पर निकालनीजिए, बूलो के संख्या का, ठीक है, मालो इसमें पहले बार में 10 बूंद आया, फिर 12 बूंद आया, फिर 10 बूंद आया, ऐसा, तुम दोन पहले अब इतना नोट करें, फिर बात करते हैं, देखिए अब इसके लास्ट पार्ट में, अब प्रिंस्पल और कल्कुलेशन के एक साथ लिखाऊं, प्रिंस्पल उतना पर तरह से सिंधान और गड़ना, ऐसा लिख देऊं, क्या होता है, समझेंगे, कोई भी जो इस्टे पर रहे हो, छोटा हिस्ट, एकदम ट्यूब ज्सपल आपना, इस बड़ा हिस्ट को सो नहीं कर रहा हूँ. जो रिजर्वायर था या वल्ब था, इसको सो नहीं कर रहा हूँ, यहाँ नीचे देख आओ. इस लास्ट पार्ट से जैसे ही वह बूद टककेगा, तो इस टककेगा बूद की साइज को देख़ा, आपको भी डॉप इसा टककाते वह देखे, डॉप एकदर से सिर्थर सिर्थर गिराओ, यहां से गिराओ, सिर्थर यहां इच्रे निकला ऐसा नहीं होता है, पर इवालों स जब चिपके हुए निकल को नीचे गिरेगा और यहां पर दिर दिर बूंदों की साइट बढ़ेगा और भार जब अच्छा अभी हो जाएगा फिर वो टपकेगा समझो जब बात को पहले बूंद दिर दिर इकठा होगा बड़ा होगा और यह बूंद की साइट जैसे जैसे बढ़त होती जाएगे फिर उसका भार इकठा होगा और भार फिर नीचे गिरेगा लेकिन जिस समय वो गिरा उससे एकदम थोड़ी दर पहले है मतलब जब दोनों बहार बराबर हो जाए उस समय की बात करता हूँ तो उस समय जो ऊपर के और बल लग रहा है और नीचे के और बल लग रहा है वो दोनों बराबर होते हैं कुछ देर के लिए जैसे इधर का बल बड़ा हुआ वो गिर जाता है वापस होगा जब ड्रॉप टपकता है तो बने जो मुंदी है तो सिस्सय मे're कि यहां यहां आपने बूल छोटा हो फो थोले सब बढ़ा होगा ऐसा बढ़ते जाएगा तो पहले प्रते गाल पहले अब पहलेh तो तीन स्थित्य आएगी पहले यह अवल बढ़ा होगा यह छोटा होगा तो बिलकुल नहीं गिरेगा दूसरा स्थित्य दोनों बराबर हो गये तो एक्विलिब्रियम रहेगा साम में रहेगा और तीसरा यह बढ़ा हो गया नीचे बार बढ़ा हो गया तो फिर वो नीचे टप आज जाएगा वही होने करण वजन होने के करण तो अब यहां पर बल की सामने वस्था वाला कॉंसर्प को यूज़ करेंगे यहां गड़ना में कैसे जल देखें इस कैपिलेरी ट्यूब का पर कौन सा बल काम कर रहा है तो सता तनाओं के कारण चिपका हुआ है सता तन से रिर्टेट जो बल है उसको देखाँ 2πr वो कैपिलेरी का जो पेरिफेरी है उसको लेवते हैं 2πr और गामा गामा क्या है सर्फेस टेंशन दोनों को मिलादत तो यह हो जाता है उसके कारण बल इसके कारण उपर वाला बल यह है 2πr इंटू गामा नीचे बला बल है वो भाल का बल है जिसको हम्हों डबलू पोस्टू एंजी बोलते हैं फिजिक्स के लेंगेज में ग्रविटेशनल कोर्स नीचे की और वेट कर वेट बोल देते हैं तो यह इसके बराबर होगा है एक वेट को हम लोग एम जी से सोकर देते हैं अब इस एम को एम को थोड़ा सा एम को हम लोग कैसे सोकरेंगे वालिम इंटू डेंसिटी यह भी एम नी है और फिल इंटू चाहिए लेकिन जब बुंदों की बहार होता है तो प्रती बुंद प्रती ड्रॉप लेना होता है तो प्रती ड्रॉप लेना होता है तो यहां पर हम लोग एन से डिवाइड कर दे न कहा है बुदो के संख्या है तो यह प्रती ड्रॉप बजाता है पर ड्रॉप हो जाता है तो यह नौजिक तयार हो गया हमारे पास अब अनली जो काम का चीज़ है उसको लिख देख लेते हैं अब इसमें से कौन काम कुसको देख लेते हैं क्या कहा है तो पाई कॉस्टन्ट आर केपिलरी की जो द्रिज जह दो गोह रहा है तो आर रेडियाई ऑप्टी केपिलरी ट्यूब यह केपिलरी ट्यूब की तिरिज्जिया है और गामा क्या है गामा सतन तनाव है सतन तनाव सर्फेस टेंशन यह श्रुवाब से जामते हैं सर्फेस टेंशन ठीक है वी क्या है Ayton जो द्रव लिये गया है uca intuitive बी क्या है density घलत सब्सक्राइ। न क्या है सबसे अच्छा क वाला चैज्ज है यही तो हम कल्कॉलेट कर रहा है चौल ने बुदों की संख्या कहा वो पॉइंट A से पॉइंट B तक चलने में बुदों की संख्या नमबर ओफ ड्रॉब नमबर ओफ ड्रॉब यंदी में बुदों के संख्या G क्या है G आप जामते हो फिजिस का है ग्रेविटेशनल एसिलिरेशन वेल्यू होता है 9.8 मीटर पर सेकंड तो यहां से देखो इसको बोलते है गुरुत्वी तवरान हंदी में गुरुत्वी तवरान इंग्लीश में ग्रेविटेशनल एसिलिरेशन तो इसका वेल्यू होता है 9.8 और 9.8 मीटर पर सेकंड अब जब उन इस यहां पर सेक्शच के Ralph क्तकर अन्युक्त सब्सकर आजड़ेशनल है तो इस को इस चरण सेक्षच बाहिख हो यहां जो परिखा है आप यह उसा प्धुद्द्धद्ध देता हूँ इसको भटा-तो कणत्द्ध कैसे है यह कर्ण नो में grav minute जिसको बूल को है, उसके लिए यह experiment होगा, तो इसके लिए experiment होगा, तो क्या होगा, 2 pi r, इतना तो same रहेगा, क्योंकि instrument तो रहेखी है, तो r भी same रहेगा, और 2 pi तो constant रहेगा, तो 2 pi r, gamma 1, नोन को मैं मात बढ़ा है, equals to, v 1, d 1, g same रहेगा, n रहेगा, इस तरह साथ, ठीक है, यह रहा है, और एक्कान करते है измें, और क्या के ची सेम रह सकते है, उसको हटते है, इस volume को ही same रहेगे, volume को भी amount भी बदलना है, जतना इसको अध्याद लेंगे उसना ही अध्याद लेंगे, तो वाल्यों को नहीं बदलना है density दो डेफेनेटली सेम होगा क्यों गरंटिब नहीं है तो यह हो गया इतना में यह हो गया एक्वेशन मर्वन अगर हम इसी को नोर के जगा अन्नों के लिए लेते हैं जो हमारा मेंट अर्गेट है फिर वल्यूम भी सेम रखेंगे density बदलेगा G तो सेम रहें की constant होगे और यह n जू हो जाएगा बुन्दों की संख्या इक्वेशन नमपर तो आप देखो दोनों का में रेश्यो बनाता हो आलो तो गामा 1 अपान गामा 2 या उल्टा करो उल्टा का लोगी से ज्यादा आसान गोड़ा क्योंकि गामा 2 निकालना है टू बाइवन करगे तो क्या हो जाएगा पुरा कट जाएगे यह यह कट जाएगे कुआ तो बचेगा गामा 2 अपान गामा 1 गामा जना आज जिसमें ठीक है इसको नीचे अब क्या बचा है वल्यूम को वल्यूम से काड़ो जी को जी से काड़ो तो अब क्या बचा है उसको देखेगे यह वादब उपर रहेगा D2 by N2 upon D1 by N1 अर्था क्लियर करूँगा तो यह हुजाएगा राइट साइड और D2 by N2 into N1 by D1 उल्टा तो यहाँ से आप देखेए मुझे निकालना है गामा 2 तो गामा 1 को भी देखेगे गामा 1 क्या हो गया यह मुझे फर्मला तयार है अब यहाँ से हमको जो जो चीच चाहिए वो साब यहाँ पर आ जाएगा ठीक है भई भूक में मालो अग्यात को गामा 1 मान दिया हो तो कोई घबराण नहीं है मैंने जो माना है उससे समझवा रहे तो लिख दो कोई दिक्कत नहीं है अब इसमें से हमको देंसिटी नहीं पता होता था देंसिटी के पता करने कले एक अलाग experiment करना पड़ता है तो वो पता होत अच्छी बात है यार कोश्चन अगर देगा तो वो देगा देंसिटी और N1 दो बुल्दों की संख्या है यह प्राटिकल से निकालते है देंसिटी किनोमेटर से और यह पहले वाले solution का तो ग्याथी होना चाहिए गामा गामा कहने के मतला surface tension तब यह काम हो पाएगा और यूनिट वही रहाएगा जो पीछे हम लोग बात किये हैं क्या भे? देख ले ना किस यूनिट में आ रहा है यूनिट को ज़्यादा सब्सक्राइट नहीं है यूनिट जैसा चाहऊँगे जिस यूनिट में रखो कि वह उसी यूनिट में दीखेगा इधर कामा किस में रख्या हो उसी यूनिट में इधर आएगा कि डाइन सिंट्यमिटर के इमर्स रखे हैं कि न्यूनिट में इमर्स रखे हैं वह अद देखने ना तो यह हो गया इस टॉपिक में लास्ट पॉंट सर्फेस टेंशन इसी के साथ यह जो लिक्विड स्टेट वार जो चैप्टर है वह हो गया फिनिश अब जो सेकंड पार बेचा उस पर बात करेंगे अगले फ्लास रहें